Hello friends, plants and pets lover में आप सबका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे मोगरा प्लांट। मोगरा प्लांट को क्या फर्टिलाइज़र देना है, कैसे केयर करनी है, कहाँ रखना है, यही मैं आपके साथ शेयर करूँगी। मोगरा प्लांट एक हैवी फीडर प्लांट है और ये पूरी धूप में होने वाला प्लांट है फ्रेंड्स। इसको फुल सनलाइट चाहिए। आप इसको पूरे दिन की धूप में रखेंगे तभी ये अच्छे से ग्रोथ करेगा और इस पर फ्लावरिंग भी तभी होगी। इसको नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम तीनों फर्टिलाइज़र अच्छी तरह अच्छी मात्रा में चाहिए। एनपीके बहुत भरपूर मात्रा में इसको चाहिए। उसके साथ साथ और सारे न्यूट्रिशंस हैं इसको चाहिए फ्रेंड्स। और तभी ये हमारा प्लांट मोगरा प्लांट एक बहुत ही खुशबूदार फूलों वाला पौधा है। आप इसको अगर आपकी बालकनी में एक भी प्लांट है उस पर फ्लावरिंग हो रही है तो पूरी बालकनी आपकी, पूरा घर आपका महक जाएगा इसके फूलों की खुशबू से। तो इसको ज़रूर लगाइए और इसको वेल ड्रेन सॉइल रखनी है। सॉइल की बात करूं फ्रेंड्स, सॉइल इसको वेल ड्रेन चाहिए। सॉइल में आप अच्छी तरह से फर्टिलाइज़र दीजिए, वर्मी कंपोस्ट या गोबर की खाद या पत्तियों की खाद आप जो भी दे सकते हैं। इसको एक महीने में अच्छी तरह से फर्टिलाइज़ कीजिए। उसके बाद बीच-बीच में आप इसको लिक्विड फर्टिलाइज़र बनाकर दीजिए। और ये फिर उससे, ये देखिए मेरा तीसरा प्लांट है, ये ये सबसे पहला है लेकिन ये पुराना प्लांट है, इसकी भी ग्रोथ है। न्यू न्यू कलियाँ, न्यू न्यू शूट्स इस पर बहुत बनी हुई हैं। और इसकी एक बात होती है फ्रेंड्स कि न्यू न्यू शूट्स पे ही इसकी फ्लावरिंग या कलियाँ बनती हैं, तो इसको प्रूनिंग बहुत ही ज़रूरी होती है। जितनी आप प्रूनिंग करेंगे न्यू न्यू शूट्स निकलेंगी, उन्हीं पे ही इसकी फ्लावरिंग होगी। तो पहले मैं इसमें फर्टिलाइज़र दूंगी फ्रेंड्स एक प्लांट में। इसको अच्छे से गुड़ाई करना है। गुड़ाई करने के बाद इसको पोटेशियम अच्छी मात्रा में देना है। फॉस्फोरस, फॉस्फोरस के लिए आप इसको बोन मील दे सकते हैं या फिर डीएपी बीस पच्चीस दिन में पॉट के हिसाब से आप दे सकते हैं। छः सात दाने आप पॉट में ज़रूर डालिए, क्योंकि जब प्लांट की रूट्स मजबूत होंगी तो तभी हमारा प्लांट ऊपर ग्रोथ करेगा। तो आज जो मैं फर्टिलाइज़र दे रही हूँ, पहला फर्टिलाइज़र ये है कॉफ़ी पाउडर। कॉफ़ी अगर आपका प्लांट ग्रोथ नहीं कर रहा है, अच्छे से न्यू न्यू शूट्स नहीं बन रही हैं, तो चाय पत्ती या कॉफ़ी पाउडर पंद्रह दिन में आप अपने प्लांट्स में ज़रूर दीजिए। आप इसको पानी में अच्छी तरह से घोल करके मिलाकर ही देना है कॉफ़ी पाउडर। और चाय पत्ती, यूज्ड चाय पत्ती है तो आप वो एक एक दो दो चम्मच ऐसे भी अपने पानी अपने प्लांट में डाल सकते हैं। तो ये मैंने हाफ स्पून ही ली है और मैंने इस गिलास में मैंने भिगो कर रख दी है। इसको चार पाँच मिनट के लिए मैं छोड़ दूंगी, उसके बाद ही मैं अपने प्लांट्स में इसको यूज़ करूंगी, क्योंकि अच्छी तरह से कॉफ़ी बहुत जल्दी घुल जाती है पानी में। तो आप इसको ज़्यादा देर के लिए चाहे नहीं छोड़ना चाहते तो मत छोड़िए फ्रेंड्स, इसको तुरंत आप अपने प्लांट्स में दे सकते हैं। तो अभी उससे पहले मैं इसमें दूसरा फर्टिलाइज़र दूंगी फ्रेंड्स। पोटेशियम रिच फर्टिलाइज़र है और केले के छिलके में बहुत भरपूर मात्रा में पोटेशियम होता है। Iron, magnesium, nitrogen, phosphorus, sodium, vitamins होते हैं इसमें। तो ये बहुत ही अच्छा फर्टिलाइज़र है मोगरा प्लांट के लिए। आप अगर केले खाते हैं तो छिलके इकट्ठे करके ऐसे धूप में सुखा करके पाउडर बना के रख सकते हैं और फिर एक एक दो दो चम्मच अपने प्लांट्स में दे सकते हैं, या फिर सुखा कर ऐसे रखिए और इसको अच्छी तरह से तोड़ करके आप ऐसे साइड में मिट्टी में दबा सकते हैं। बट एक ध्यान रखना है आपको कि सूखे केले के छिलके ही दबाने हैं ऐसे मिट्टी में। जो फ्रेश तुरंत जो खाते हैं वो छिलके इसमें मिट्टी में ऐसे मत डालिए। उनका आप लिक्विड फर्टिलाइज़र बना सकते हैं, वो बेस्ट है। लेकिन जो मिट्टी में आपको केले के छिलके डालने हैं या तो पाउडर बना के डालिए या फिर ऐसे टुकड़े टुकड़े करके सूखे हुए डालिए। एक चम्मच मैं इसमें नीम खली डाल रही हूँ। नीम खली बहुत ही ज़रूरी है, ये अपने आप में एक फर्टिलाइज़र का काम भी करती है और मिट्टी में कीड़े फंगस भी नहीं होने देती है, तो इसलिए इसको ज़रूर डालिए। और नीम की खली हमारे हर प्लांट के लिए ज़रूरी है फ्रेंड्स। ये नीम कवच है, हमारे प्लांट पे फल फूल लाएगा और कीड़े मकोड़ों से हमारे प्लांट को भी बचाएगा। तो इसलिए एक महीने में एक एक दो दो चम्मच नीम खली भी अपने प्लांट में ज़रूर डालिए। और मैंने अभी इसमें वर्मी कंपोस्ट डाली थी थोड़े दिन पहले, इसलिए मैं वर्मी कंपोस्ट अभी नहीं डाल रही हूँ। और इस पर बहुत अच्छे से फ्लावरिंग है, बट मैं इसमें इसलिए नीम खली डालनी बहुत ज़रूरी है क्योंकि अभी आने वाले टाइम पे चींटियाँ वगैरह भी होंगी गर्मियों में मिट्टी में, तो आप नीम खली डालिए या फिर हल्दी पाउडर भी आप डाल सकते हैं अपने प्लांट की मिट्टी में। तो ये मैंने फ्रेंड्स इसमें डाल लिया है, जितना मेरा फर्टिलाइज़र था उसका तीन चार गुना मैंने इसमें पानी ऐड किया है क्योंकि इसको डाइल्यूट करना बहुत ही ज़रूरी होता है। और कॉफ़ी पाउडर में आपको बताऊं फ्रेंड्स, इसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम अच्छी मात्रा में होता है। इसमें ये हमारे प्लांट को एसिडिक सॉइल देगा, इससे एसिडिक सॉइल होती है और मिट्टी में एरिएशन भी होता है। तो इसको या तो चाय पत्ती या कॉफ़ी पाउडर दोनों में से एक पंद्रह पंद्रह दिन में आप यूज़ कर सकते हैं। बहुत अच्छे से आपकी ग्रोथ होगी प्लांट की। ये है मेरा इधर गुड़हल का, इसको मैंने प्रून किया था, इसमें बहुत अच्छे से न्यू न्यू पत्तियाँ, न्यू न्यू शूट्स आ रही हैं। तो आप इसको गुड़हल प्लांट में दीजिए, मोगरा में दीजिए, आप कॉफ़ी पाउडर जेड प्लांट में दीजिए, मनी प्लांट में, सबके लिए बेस्ट है कॉफ़ी पाउडर या चाय पत्ती। तो नाइट्रोजन रिच फर्टिलाइज़र है, न्यू न्यू शूट्स लाने के लिए, न्यू न्यू पत्तियाँ लाने के लिए नाइट्रोजन बहुत ज़रूरी है। और नाइट्रोजन से हमारी मिट्टी एसिडिक बनती है, एसिडिक सॉइल ही अच्छी तरह से प्लांट की ग्रोथ हो पाती है एसिडिक सॉइल में। तीसरा फ्रेंड्स ये है फर्टिलाइज़र मेरा, ये एनपीके है, एनपीके उन्नीस उन्नीस है ये। तो मैंने एक लीटर पानी लिया है, इसमें हाफ स्पून डाल करके आप इसको पत्तियों पे स्प्रे करेंगे तो पत्तियों पे जो भी एक तो पत्तियां ग्रीन बनेंगी इससे, और पत्तियों पे अगर कुछ पेस्ट है तो वो भी ख़त्म हो जाता है। और पत्तियाँ पे स्प्रे करेंगे तो पत्तियों की ग्रोथ अच्छे से होगी और पत्तियों की सफाई तो वॉश स्प्रे करने से हो ही जाती है। तो आप एनपीके ज़रूर अपनी पत्तियों पे स्प्रे कीजिए अपने प्लांट की, तो इससे प्लांट ग्रोथ करेगा और न्यू न्यू पत्तियां तो आएंगी ही फ्रेंड्स। तो एनपीके उन्नीस उन्नीस है, नाइट्रोजन फास्फोरस पोटेशियम इक्वल है इसमें, तो इसको ज़रूर अपने प्लांट्स पे स्प्रे कीजिए और इसको मिट्टी में भी दे सकते हैं, इसका कोई भी ऐसा साइड इफ़ेक्ट नहीं है। तो आप इसको पत्तियों पे पंद्रह दिन में एक बार स्प्रे कीजिए, फूल आएंगे बहुत ज़्यादा भर भर के आपके प्लांट पे। जो भी फर्टिलाइज़र मैंने बताए हैं तीनों ही बेस्ट हैं, तीनों चारों बेस्ट हैं और इनको ज़रूर दीजिए और लिक्विड फर्टिलाइज़र बना बना करके आप दीजिए अपने प्लांट्स में। तो ये देखिए मेरे सारे फ्लावरिंग प्लांट्स हैं और इस पर भी बहुत अच्छे से कलियां बनने वाली हैं फ्रेंड्स। और फंगिसाइड मैंने डाला है अभी इसमें, क्योंकि फंगिसाइड डालिए, हल्दी डालिए या नीम खली, इन तीनों चीज़ों में से आप कुछ भी अपने प्लांट्स में डाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स यही थी मेरी आज की वीडियो, अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर।